नो बक्वास टॉपिक पाते सिधा ठीक है सब्स्राइब को लाइक को इसे बक्वास नहीं करने का अब सब लोग इंटेलिजेंट हो चुक गया है कि लोगों को ग्यां दिने जुरुवत नहीं सबको पता है क्या करना और क्या एक टॉपिक चैप्टर एफ एक अंडर राइटि कि दढ़ दस मास के अब आप्शन के साथ में यह तो कभी-कभी 10 और 15 भी हो सकता है तैन और तो फिर आठ और साथ में दो कर देगा संदेख फूशिक आप्शन में हां तो इस तो इस आपको 10-15 मास फिक से एक कुश्चन यहां पर अपन्दर मास आपको यहां से तर्मा एक ह एक लिए अंडर राइटिंग औफ शेयर से डिबेंचर समय टॉपिक इस्टार्ट किया टॉपिक अच्छा है कि अंडर को शेयर से अंडर राइटिंग है क्या अब तो अपको लिए यहां पर समझ साव पर नाम से नहीं समस्व पर अभी समझेंगे तो बहुत इसी लगे आपको तो अंडर राइटिंग और शेर्स एंड इवेंचर अगर मैं आपको सिंपनिक इग्जामपल से समझाओं तो मान लो को एक सोटी सी कंपनी एक्जामपल के लिए एक कंपनी है जिसका नाम है xyz लिमशें प्राइल के अब है अभी ये कंपनी को मार्केट में पब्ली को क्या करना है शेर्स इस्यू करना लाइए यह यह ऐखर्टर ऊभ शेयर्स इश्यू करेगा और एक नई कमपण्य है तो क्या आपको लगता है कि इसका चाइस पब्लीक पर्छस करेंगी मार्केट में आपको लगता है आपको लगता है कि पॉबलिक से इसको रिसिपांस मीलेगा पबली की और अगर इसने शेर्स इशू कर दिया शेर्स इशू कर दिया रिस्क लेकर पब्लिक के लिए और ये शेर्स 90 परसेंट तक अगर सबस्त्राइब नहीं हुआ मतलब सम्झों कि सोल्ड नहीं हुआ मार्केट में वितिन 120 डेज कितना बोल रहा हूं है एस पर दो कंपणी लोग तो तो जितना भी पैसा इसने कलेक्ट किया है ना पब्लिक से उनको वापस रिपर्ण करना पड़ेगा तो तो मार्केट में शेयर्स इशू कर देना इतना अस पाइस अमझ में आ गया कि शेयर्स इशू करना इतना आसान नहीं है तो यह ले लेंगे और जब पैसा रिटन कर दोगे मार्केट वापस लेने के बाद तो सोचो आपका गुडविल क्या हो गुडविल क्या हो पुरा मार्केट में आपका नाम क्या हो जाएगा गिर जाए खतम हो जागा ना लिश्टर हो जागा मार्केट में तो उस चेसमें कमपनी को तो शेयर्स इश्वां करना यह पैसा रिस करने के लिए फंड रेज करने के लिए तो तो इस्तों यह है diff 0 करें तो अब वो कंपनी क्या करती है वो खुद डायरेक्टली मार्केट में ना आखर खुद डायरेक्ट मार्केट में श्यर्स पवा इश्यू करने से अच्छा क्या करती है वो किसी अंडर राइटर को अंडर राइटर अंडर राइटर को क्या करती है अपॉइंट करती है क् कि सिवस्टिया फंट करती हैं ताकि वह उसके सेर्स को क्या करेगा बेचने के लिए मिलद करेगा हैल्फ करेगा कमिनी के लिए जो पपलीक बैठी है उनको कन्वेंस करेगा और यह जो अंडर आइटर है वह कौन है तो फो एक पर्सन है कौन है यह नहीं कि सन्नी होगा यह नहीं कि सन्नी होगा यह नहीं कि नदीम होगा यह कौन होगे परसंस एक इंडिविजुल भी हो सकता है ज़रूरी नहीं हो सकता है तो सन्नी भी हो सकता है इंडिविजुल हो सकता है फॉर्म हो सकते हैं कंपनी हो सकती है और नौन लेकिन कोई वह सकते हैं कोई तो पो यह सुने को राणी शुरग को किו फायन lodge कमपनी ऊसका है कि नी एक सबूख मेरे खिशेट कंपनी है किया करना है। इस्यू करना है तो पॉब्लिक में जानती नहीं है और मेरा अगर मैं डारेक इस्यू कर दूंगा पॉब्लिक खरीदी नहीं तो मैं आप लोग को अपॉइंट कर रहो है क्या नहीं तो यह जो अंडर राइटर यह कौन हो गए खरी खरींट पर्षास के रोटेक्स दॉट फॉट्रगए सील स्टेंग तो तेक दा रिस पोंसिविटी कि मैं आपका सेष क्या करूंक आप भार दोंगा अब आपका सेर्स मार्केट में बिच्वागा दुवाथ अंभ अब बात आती है रडेशन वोजई ते लिक फिक फिक अपर अब ईडर गले डियों टेका बोलेंगे अन्डर आपर तिके लियुकर ने झीमदारी लेले कैसे की खिकी एक्सें जदिमारी ट्रश्टेन के खुण रिटल आब पोर मिजमी भाई सब्सक्राइब ले लिए टिक है तो यह जो पर संद the यह जो इक सब्सक्राइ meneda तो हमैं थे 17 188 फॉनिति पनी खैच्ट्ड रियाइड इनलियर फ्र मिनिप डिस से इंडिविजवेसे फ़्म be amiga जो भी या एक्सेक्टर हार किन्सेख एकपम रएश्य थी क्या बना लिए था फ्रिय तो यह लोग ने क्या बोला कि ठीक हम आपके सिर्श सभाड अंगे बेचेंगे लेकिन एक शर्थ रखा इस नेक्स वाइज़ेट में अगर तुम लोग भी ना बेच पाव तो है ना तुम लोग भी ना बेच पाव तो तब क्या होगा तब इंडिविज्व जो ये और अंडर राइटर और ये अंडर राइटर बोला ही कहना नहीं भी का ना तुम मैं खरीद लिए अब आए मैं मैं जिन्दा हूँ मैं वेलकम फिल्म को डालोग मारा सुझे परचेस कर लोंगा जो भी रहेंगे जो भी अपॉइंट करेंगे वो लोग लेंगे अब यहां पर जो अंडर राइटर होता है तो उसको क्या मिलेगा एक दूसरा कुश्चन रेज हो गया किसमें जिम्मजारी तो ले ली कि मैं आपका शेयर्स मार्केट में पब्लिक से क्या करूंगा बेच कर दूंगा और पब्लिक से पैसे करके दूंगा पर अब मुझे क्या फाइदा होगा एज अंडर राइटर तो एस पर दर कंपानी लोग 2013 इस क्लियरली सेज दैट की जो भी इस शुड़ प्राइज होंगे ना इस शुड़ प्राइज और शेयर्स उस पर पांच प्रसेंट मैक्सिमूम क्या मिलेगा मिले अंडर राइटर मैक्सिमूम नौट अमीनिमूम बताब पांच प्रसेंट से उपर नहीं दे सकता मतर एक्वाइज जेड पांच प्रसेंट से उपर कमिशन इसको नहीं देख कितना पसंट कमिशन चाहिए लेकिन मैक्सिम कितना है पांच परसेंट भी पांच परसेंट भी लोग काम करते यह ठीक है लेकिन अगर यह डिवेंचर रहा तो 2.5 परसेंट 2.5 परसेंट इन देखेस ओ ऐसा क्यू है भीकौस एक्विटी में रिस्क जядा है इसके लिए प्रफिट मार्जन कमिशन का मार्जन थे जादा और बेंचर में रिस्क कम ern है इसलिए यह पर्राफिट कमJa आब देखते है अब क्या होगा तो अपने देखने मिलेगी एक होता है मार्क एप्लिकेशन मार्क एप्लिकेशन है और दूसरा आपको देखने मिलेगा अन्मार्क एप्लिकेशन है मैंने कल आपको आइधिंग फेरी लिख के दिया दैसा है तो यह मार्क एप्लिकेशन क्या है और यह अन्मार्क एप्लिकेशन क्या है अब हमें दो कॉंसेट्ट को समझेंगे राइट त पॉस्ऩब समझ जाएंगे तो माग अप्लिकेशन किया है देखो जैसे की x, y, z, company अपनी द्लाइट एस वाजर द मपनी कितने अंडरेटा पॉइंट की ए और एक नाम था सनी पाती एक करांथा कि एक नाम था पूजा इसे प्रिट यह यह थी तीन गौने अटरेटर अपॉइंट के राइट कि सन्नी दूरे पुजा यहां से यहां देखें कि आपके में भी है और कबाब में भी है और और अधिका प्यादि एंड में जाती है तो यह एक्स वाइज ड़ कंपनी प्राइबट लिम्टेड ने यह एक लाक शेर्स को मार्केट में बेचना था उसमें यह तीन लोगों को उसने क्या किया अंडर एटर आपकोंट किया कि मेरा एक लाक शेर्स क्या कर दो बेचवाक तो यह लोग ने बोला कि ठीक है ना चोटी बाते यह पूझा देखो तो अनमाक का मतलब गया है यहां पर आपने समय लोग कि इस लिए इस लिए पड़ा रहा है इसलिए इसले नहीं पड़ाता है इसले मिरा मूड भी नीदा कि जब मूड चला हो तो मत पढ़ाऊ मेरा कहना है जब सच में एनर्जी ए तो पड़ा एनर्जटिक रहने आगवी पताई तो यह तीन लोगों इसले मेरे अंडर तो यह तीनों ने बोला कि ठीक है मैं 30,000 सेर्स क्या करूंगा यह भी बोला में 30,000 बेच ओंगा इसने बोली में 40,000 बेच वास सुबस टैलेंग है सम्झा करों सिया वह मोर कर्मेंसिंग पावरास कंपर तो सनी एना तो यहां पर एक लक्स एसका इसने जि जुषा न जुषाष आरी पी पाइण तक समय आपको अब रिलोगने शनी ने कया किया अपने जो से जू स्केजि humility को को होंगे tö Hee thieves movies होगी चला रहा लगाएric amount लाए तो अपने लोगों के बोला कर दो अपकंपनी का या कर लो शलो कव्रेंगे डिया det फ़र्म बेच दिए एपिलिकेशन क्या कर दिया उसने प्रोवाइड कर दिया अपने अपने लोह को इस अब सब लोग ने अपना application फोर्म भर के और application जोभी फीस होगा भर के जाकर कमपनी को kशुई कर दिया क्या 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 अब इस एक्स वाई जेड कंपनी को कैसे पता चलेगा कि कौन सा जो शेर घ्लायर है पुब्लिक वो सनी के थ्रू आया है कौन सा आकिप के थ्रू आया है समझ में आ रहा है क्या समझ में आया तो यह जो लोगो तेना पिन ऋहीं चयब फॉन बेटे बैस स्टैंब कर रखेंख कि एक प्रम जो रहे आड़ कॉनय स्टाइन मारे के रखेंगे सब्सक्राइब अपने मन से पर डाइडेंटिफिकेशन और पुझानि क्या बना के रखावा कुछ भी तो तो तीनों लोग ने क्या किया अपना माग करके रखाए ना तो यह एप्लिकेशन जब इसके पास रिसीव होगा क्लासिफाइब कर सकता है क्या कौन सा मेरा अंडर राइटर ने कितना से बेचा है अब यह तो अब यह जो हमने तरीका अपना आया उससे को मालूम पढ़ जागा ना कंपानी को कि सनी के थुरू कितने कस्टमर्स आए समझ जो आकिप के थुरू कितने आए और इसी को हम लोग कहते हैं अब सुन अब सुन अब सुन अब सुन अब सुन इतना इतना शुरी खतम नियुक्त राइट तो सनी को कितनी जिमाजरी थी 30,000 कि आकिप को 30 और फुजा को अब तो यह कर जरूरी कि सब के सब उतना बेची पाए होंगे पॉसिबल है क्या मेबी और में नौट पॉसिबल है कि वह बेच भी सकती होए और बेच सकता है और नहीं भी बेच सकता है तो कुछ इतना समझा आपको आपको तो अब कमपनी जो है अपनी एक्स वाई-जेड लिमेड दल मेर यह भी अपने बाऊंडिंग से बाहर निकलती है कि पाउंडिंसे अर यह चोंड बेच ती है क्या करती है क्या करती है खुद देच कि सब्सक्राइब तो जो सेर्स कंपनी बेचेगी तो उस पर नहीं होगा नहीं रहेगा तो जो स्टैम्प जिस पर नहीं होगा आइडेंटिपाइस का मतलब वो क्या है अनमाग एपलिकेशन हो क्या है लेकिन अनमाग एपलिकेशन का भी जो कमिशन होगा वो अंडर राइटर को डिस्ट्रेब्यूट हो जाएगा यह कि बिकॉस एक लाख सेर्स का कॉंट्रेक इसको तो देजिए ने तीनों को और वो कंपनी अपने बाउंडिंग से बाहर आके निकार थोड़ा मैनत कंपनी हां वही एक यह एक मैं ऑऐ एक लाख मेंस ओभी करतिक लोग तुम भी लेलो तुमी लेलो तुम भी लेलों कुछ लोग के पास जरू आखे है तो ओ लगंतियो decreased का के पास अप हरो अक्राख स्वल्म होगा होगा तो इस हैपटर में बेसिकलिए दो चीजे थी एक अडर राइटिंग किया है एक माक एप्लीकेशन क्या है और एक माक एप्लीकेशन क्या है तो यहां पर एक हमको क्या समझ लियामने कंक्लूजन तो क्या है क्यों पढ़ेंगे सबसे बड़ा कुश्च्छ इसको लोग करते हुआ है वाट सब्सक्राइब यह वाई चप्टर क्यों पढ़ेंगे मैं आपको हमेशा सिखाता हूं कि समसे ज्यादा पर पढ़ने का मकसद यह है कि अंडर राइटर की नेट लाइबिलिटी कितनी है अंडर राइटर की क्यों की कंपणी ने कंपनी ने एक यजट कंपनी ने एक लग शीर्स का रिस्पॉंसिबिटी दी आयाना चालीस तरी 30 और 40 अब यह लोग ने तो शेर्स बेज दिया कुछ बैचा कुछ उसने भी पुच्छ बैचा कुछ ने तो नहीं बचे आँगे तो जो बचा हुआ जो नहीं भी क्या है क्ष lö pyramid पुर्चेस करना पड़ेगा आया ना यह पो कितना पड़ेगा यह find out करने के लिए हम क्या पड़ते हैं अंडर्राइटिंग ओफ जेरि मी निबाइट करें तो और तो बैसली पढ़ने का मकसद होता है तू कैलकुलेट दा नेट लाइबिटी और समझा बाब सबको आप इस पर थेरी आगा तो लिए सकते हो ना पका ना चलो तो अभी तो समझ में सबको कोई फास्ट हुआ क्या पका ना चलो अभी एक चीज़ अब अब हम समकी बात करेंगे यहां पर तो यहां पर आपको एक क्या करना है क्या करना है सब्सक्राशन और दुसरा जणर्रेंट ऑद चीज़ा आप तो लिए चिदिह जटाने अब इसमें दो तरह के समापको में सिखाओंगा अंडर राइटिंग के अदर दो तरह के प्रेक्श्टीकल सम्स के एक नोर्मल तो हम इस चैप्टर में यह दो तरह के सम करेंगे एक नॉर्मल कोश्चन करेंगे और एक मैंने अभी जो कोश्चन लिखा है बोर्ड के उपर अगर आप देखो यहां पर दिख रहा कोश्चन आपको तो दिख रहा है एप्रील टूजन नाइंटीन में यह कुश्चन आया होता राइट यह कुश्चन जो दिख रहा है आपको बोर्ड पे वह कौन सा कुश्चन है नॉर्मल कोश्चन है अब लोग सर्फ हम कैसे अडेंटिफाय करेंगे कि फॉर्म अंडर राइटिंग है तो यह आपको उसी में लिखा रहे हाँ अब रेकेट में फॉर्म अंडर रैटिंग कर पा तो इसे आप अडिंटिफाय कर पाओ तो नॉर्मल कोश्चन है या फॉर्म अंडर रैत हमाज में आपको भूप को अंहें सब्सक्राइब कर दो तो हम लोग फर्स्ट आप करते इसका पॉस्ट टाइब करें ठीक है इस इस फिट आप नियुक्त है पर मैं आपको सम्झाने के लिए मतलब कंफेज़न ना हो तो मैं सको क्या करता हूं एल्यबरेट कर देता हूं कि आपको फैन प्रेज तो यह हमारा आज हम लोग यह सम देखेंगे ठीक है अब उसके अंदर देखो आपको करना क्या है तो यह जो फॉर्मेट दिखर आपको स्टेट्मेंट आफ नेट लैबिटी अफ अंडर राइटर यह फॉर्मेट रहेगा जितने अंडर राइटर होंगे इसे पर्टिकुलर बना दिया जितने राइटर होंगे दो होंगे तो दो तीन होंगे तो तीन चार होंगे तो यहां पर इन कॉलम सार्वां जितने ही बन जाएंगे ठीक है प्रिये माइनस करेंगे ए ग्रॉस लाइबरिटी क्या है ग्रॉस लाइबिटी हां टोटल से मताब उन्होंनोंने कितन कि यहां पर कॉन सा मॉंट आएगा उन्होंने कितना जिम्मेदारी लिया है शेर्स बेशने का यहां पर आएंगे यहां पर है यहां पॉड़िकेशन मैं आपको स्पाइगा कि मगई अप अप्लिकेशन क्या होता है जो लोग ने खुद बेचा है कौन लोगों ने अंडार आइटा ले वहां पर हम लोग शेयर लिख देंगे माइनस कर देंगे ठीक है फिर अनमाक जो कमपणी ने बेचा होगा उनके बिहाफ में उनके बिहाफ में तो यहां पर मायनस हो जाएगा है ना अब क्या होता है कभी-कभी कोई स्रप्लस में आएगा तो जो सरप्लस में आएक ना ओदूसरे दोने-दोने को क्या हजाएंगे औरूरस और रिच्छो और यह राइख accelerate और इस क्वेशन आया वाँ यह मेरे घर क्वेशन नहीं है उसका अमें यह पांच एंट्री करें गे इस्व एक्विटी शेर्स तो अंडर राइटर अंडर एंडर इंड गमिशन पेशन रिसी और अमांट पेड यह पांच एंट्री में आपको पुर जफ्री आपको नेक्ट वीडिय